जब चुनाओं का समय होता है तो आपने देखा होगा अलग-अलग मीडिया वाले अपनी एक राय रखते हैं, exit पोल रखते हैं कि इनकी सरकार बनेगी, इनकी सरकार गिरेगी, जो की सीटों के आकडों की अनुसार और सेम वही वाता औरण हमें चब SSGD के exam का result आना होता है, हमें देखने को मिलता है हर एक YouTuber अपनी अपनी राय रखता है, यहाँ पर अनुमान देता है कि आपका इतने में selection हो जाएगा तो हम यहाँ पर practical बात करते हैं, हमारा जो पिछले साल का जो experience है, कई भरतियों का, उसके साथ मैं आपके साथ discuss करता हूँ पिछले भरती में हमारे दो बंदे सेलेक्ट हुए थे, पहला लड़की का नाम है अतुल महतो, लड़की का नाम है सबनमसिक दोनों ही की वीडियो मैंने description डाल रखे हैं, आप जाके फाइदा उठा सकते हैं, complete वीडियो है, medical से लेके, पूरे detail हमने दी है तो आपको वहाँ से काफी benefit मिलेगा, और मैं अपनी बाते हमेशा simple कुछ सब्दों में रखने की कोसिस करता हूँ और यह वीडियो उतना ही simple होने वाला है, अगर आप हमारे चनल पर पहली बार आए हैं, तो चनल को subscribe कर दें और हमारे साथ जूट जाएं तो बात करते हैं, यहाँ पर हम पहले जो आपके दिमाग में question चल रहा है, कि पहले हमारा result को आएगा result जो है 20 तारीक के बाद आपका result आ जाएगा, और बात करें physical की date की, तो physical की date आपकी April का जो है second week है, उसमें आपको physical की date आपको पहले मिल जाएगी, physical आपका second week से start हो जाएगा तो आपका admit card 22 तारीक तक आ जाएगा 20-22 तारीक के दोरान, जो हमारे पिछले experience के साथ बोल रहे हैं और यहाँ पे जो आपको मैं cut off बताने वाला हूँ, 101% accurate cut off है, जो मेरा experience है, 15,000,000 की जो हमने आज team बनाई है, 15,000,000 की जो हमारे students है, जो हमारे दोस्त हैं, उन सभी को हम कभी निरास नहीं करते और यहाँ पे मुद्दो की बात करते हैं फर्स मैं बात करता हूँ, state wise और काफी मैं simple रखूँगा, केवल मैं यहाँ पे undeserved category की बात कर रहा हूँ, OBC, SC, ST की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे जो undeserved category की जो मैं cut off बता रहा हूँ, उससे 10 marks आप कम लेके चले, जो की आपको समझ में आ जाएगा की आपकी cut off कितनी रहने वाली है, और यहाँ पे जो मैं आपको undeserved category की cut off बता रहा हूँ, इतने अगर आपकी marks हैं, तो आप बे figure हो जाएं, और अपने physical की त्यारी start कर दें, बात करता हूँ, आंदर प्रदेश की, अगर आपके 60 marks आते हैं, तो आप safe हैं, आप qualify कर दोगे return exam, अगर आपने 60 marks क पेपर आप लिख के आए हैं, तो यहाँ पे बात करें, जारखंड की, तो 85 marks यहाँ पे मांगे गए हैं, safe, undeserved category के लिए, करनाटक की बात करो तो 55 marks आपके होने चाहिए, केरला के बात करो, तो 60 marks आपके होने चाहिए, गुजरात की बात करो तो 60 marks, हर्याना की बात करो तो 100 marks आपके होने चाहिए exam qualify करने के लिए हिमाचल की बात करो हिमाचल प्रदेश की 85 marks आपके minimum होने चाहिए आपने जो paper attempt किया है उसमें अंदर प्रदेश की बात करो तो 60 marks का अगर आपने qualify किया है तो आप qualify कर दोगे असाम की बात करो तो 50 marks minimum होने चाहिए आपके बिहार की बात कर स्क्राइब電 मेर्क too, 75 मार्क्स, उत्राइपांट की बात करो तो 95 मार्क्स, उडीशा की बात करो so 75 मार्क्स, पॉंडिचरी की बात करो so 50 influ-man jak अगर आपकी हैं तो आप के written exam qualify कर दिए होगे, पंजब की बात करें तो यहाँ पर 65 मार्क्स आपको चाहिए, अ milligram की बात करो तो 75 मार्क्स चाहिए उत्रप्रदेश की बात करो तो 110 मार्क्स यहां पर चाहिए 110 मार्क्स यहां पर चाहिए तेलंगाने की बात करो तो 60 नंबर आपके चाहिए ये हमने आपको बता दिये है जर्नल की चाहें OBC से हो, SC से हो, STA से हो अगर आपकी ये नमाक्स हैं तो आप सेफ हो जाएं और आप फिजिकल की त्यारी पर ध्यान दें